सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneeshsirkiclass. This is Directorate of Education GNCT of Delhi's worksheet, worksheet number 7, and it is only for class 6 students. It has taken from the subject mathematics and we will learn and understand subtraction in this worksheet. So students, आज की जो worksheet है इसमें lesson to know our numbers में हम टॉपिक सीखेंगे subtraction. आखिर subtraction कहते किसे हैं और करते कैसे हैं, ठीक है। कुछ subtraction के बारे में तो आपने अर्लियर क्लासेस में भी जाना होगा, लेकिन आज हम उससे थोड़ा सा आगे जान रहे हैं। So without wasting our time, let's start and understand with me. This is called number line. ये एक number लाइन होती है। देखिए number लाइन पर अगर हमें subtraction करना हो तो हम कैसे करेंगे, ये बहुत बार आपके अब, अ, बुक में आप जब देखेंगे इस चैप्टर को तो इसमें बहुत बार ये क्वेश्चंस भी होंगे। number लाइंस पे कैसे हम subtraction करते हैं, सबसे पहले हम एक number लाइन बनाते हैं जो कि ज़ीरो से स्टार्ट होती है। यहाँ पर थोड़ा सा गलत है, इसको हमने ज़ीरो से स्टार्ट करना है बेटा। ज़ीरो से आप कितने भी number डाल सकते हैं, जैसे यहाँ पे थर्टीन तक डाला हुआ है। और फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन ले रखा है एट माइनस थ्री। अब एट माइनस थ्री को हम number लाइन यूज करते हुए कैसे सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो सबसे पहले क्या करना है, जो बड़ा बिग number है सबसे पहले हमें ज़ीरो से लेकर वहां तक जंप करनी होती है। जैसे एट है तो हमें एट तक जंप करनी है। फिर इसके बाद थ्री माइनस करना है। जब भी माइनस होता है, सब्ट्रैक्ट होता है, इसका मतलब हमें उतने ही स्टेप बैक करने पड़ते हैं। क्या करने पड़ते हैं? बैक करने पड़ते हैं। तो जैसे वन, टू एंड थ्री, तो what is the answer? Answer is five. अब आप समझे कि number लाइन पर subtraction कैसे करते हैं। एक एग्जांपल मैं और आपको सिखा दूं। मान लीजिए जैसे zero, one, two, three, four, five and six, और मैंने आपको क्वेश्चन दिया कि फाइव माइनस टू, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, ज़ीरो से फाइव तक की एक लॉन्ग जंप, और कितने स्टेप्स हमें बैक करने हैं, two steps, one and two, and what will be the answer? Answer is three. So अब आपको आ गया ना number लाइन यूज करते हुए कि हमें subtraction करना कैसे। Okay, for example seven frogs sitting on a wooden trunk. सात फ्रॉग जो हैं वो लकड़ी के एक टुकड़े पर बैठे हुए थे।
Two of them jump from there, दो ने वहाँ से जंप लगा दी। Then how many frogs are left on wooden trunk, अब इस लकड़ी के टुकड़े पर कितने फ्रॉग्स लेफ्ट रहे, बचे? One two three four and five. तो आप इसको करना कैसे, total frogs seven, frogs jump two and frogs left seven minus two is equal to five. इसी तरह से number लाइन जैसे अभी हमने किया बिल्कुल वैसे ही करना है। So what is the subtraction? Taking away यानी वापस लेना, माइनस कम करना, लेस वही कम करना, डिफरेंस, डिडक्ट, डिक्रीज। तो अगर कहीं ये वर्ड्स, आप इन वर्ड्स को अच्छी तरह से लर्न कर लीजिए। अगर किसी भी क्वेश्चन में ये वर्ड्स आपको नजर आते हैं that means आपको क्या करना है, हमें करना है subtraction. माइनस भी बोलते हैं और subtraction भी बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल subtrac 28 फ्रॉम 47। अगर हमें 47 में से 28 subtrac करना है तो ये तो लिखा ही हुआ है कि हम उसको जैसे एक्सपेंड कर सकते हैं four tens and seven ones and two tens and eight ones, ऐसे भी कर सकते हैं। लेकिन हम इसको देखिए, ये क्योंकि बोरो वाले हैं, इनको अच्छे से समझिएगा। जो बिग number है उसको ऊपर रखना है और जो स्मॉल number है उसको नीचे रखना है। अभी क्या करना है, जब हम माइनस करते हैं देखिए, तो यहाँ हम हमेशा वन प्लेस से करते हैं। कौन से प्लेस से? वंस प्लेस से। अब वंस प्लेस पे है सेवन, सेवन माइनस एट हो सकता है। सेवन में से हम एट किसी को दे सकते हैं? नहीं दे सकते। तो सेवन तो बेचारा कमजोर रह गया, बहुत वीक है। तो ये अपनी हेल्प के लिए इस, इससे एक पावर ले लेगा, इसको बोलेगा कि वन टेन मुझे दे दो। तो अगर ये वन टेन दे देंगे तो यहाँ पर बन जाएँगे सेवनटीन और यहाँ रह जाएँगे थ्री। तो अब तो सेवनटीन में से तो एट माइनस हो सकते हैं, seventeen minus eight nine and three minus two, क्योंकि इधर थ्री रह गया था, थ्री माइनस टू इज वन। इस तरह से what is what will be the answer, nineteen. एक क्वेश्चन और आपको करा के दिखाता हूँ। देखिए अगर ऐसे ही क्वेश्चन आ जाए, बोरो वाला क्वेश्चन आ जाए, तो हमें कैसे करना है। मान लीजिए कि यहाँ लिखा हुआ है 96 और हमें इसमें से subtrac करना है 68। ओके, अब यहीं से स्टार्ट करते हैं, तो 6 में से 8 नहीं माइनस हो सकता, तो इसलिए ये 1 बोरो करेगा, 1 10 बोरो करेगा, तो यहाँ बन जाएँगे 16 and 16 minus eight is equal to eight, और यहाँ कितने रह जाएँगे 8, 8 minus six is equal to two. Answer will be the 28। अभी आपको समझ में आ रहा कैसे करना है? Yes, okay. Now will move on word problems in subtraction. When we solve word problem in subtraction, तो हमें क्या-क्या स्टेप्स लेने चाहिए? Steps involving in problem solving, identifying and understanding the problem. पहले प्रॉब्लम को आप आइडेंटिफाई करें और अंडरस्टैंड करें, फिर कलर द इंपॉर्टेंट नंबर्स, जो नंबर्स हैं उनको आप कलर कर लें या उसको अंडरलाइन भी कर सकते हैं। अंडरलाइन द कीवर्ड्स, जो कीवर्ड्स उसमें है उनको कीवर्ड्स करें, अंडरलाइन करें, क्योंकि वही कीवर्ड्स हमें लिखने हैं। एनालाइज इट, उसको एनालाइज करें एंड सॉल्व इट। कैसे?
अब एक क्वेश्चन, इसको कहते हैं वर्ड प्रॉब्लम, जो यहाँ पर एग्जांपल दे रखा है। The price of a scooter is 54,500 rupees and the price of a motor bike is 60,925. Which vehicle is costly and by how much? तो अभी हमने क्या करना है, एक तो हमने नंबर्स को जो, जो भी नंबर्स आए उनको हमने कलर कर लिया या अंडरलाइन कर लिया। फिर उसके बाद जो हमारे कीवर्ड्स आए जैसे price of scooter and price of a motor bike, ठीक है, और हमसे पूछा क्या है वो देखना है कि दोनों में से कौन कॉस्टली है और हाउ मच यानी कितना, ठीक है। देखने से तो पता चल रहा है कि मोटर बाइक ज़्यादा है, लेकिन हाउ मच, तो हमें लिखना कैसे होता है इसको, पहले हमेशा जो बिग number है price of a motor bike लिखा is equal to 60,925, फिर प्राइस ऑफ स्कूटर ऐसे लिखना है रुपीज़ 54,500। अब इनको subtract करना है क्योंकि इसने पूछा ना कि by how much it is costly, कितना वो कॉस्टली है। तो जब आप इसको माइनस करेंगे तो number के नीचे, डिजिट के नीचे हमेशा डिजिट आना चाहिए। 5 माइनस 0 5, क्योंकि 0 means nothing. Then 2 minus 0 2, 9 minus 5 is equal to 4। अब 0 में से 4 माइनस नहीं हो सकते, 4 में से तो 0 माइनस हो सकते हैं लेकिन 0 में से नहीं हो सकते। तो हम यहाँ पर इसको एक 1 दे देंगे और यहाँ हो जाएगा 10 और यहाँ रह जाएगा 5। तो 10 minus 4 is equal to 6 and 5 minus 5 is equal to 0, और 0 हम लिखते नहीं है। तो answer is rupees 6,425। Therefore motor bike is costly by 6,425। इस तरीके से हमें इसको करना है। Now let's do some more questions for practice. Question number 1, arrange in columns and subtract. इन्हें पहले हमें कॉलम में अरेंज करना है। कैसे करना है, देखिए हमेशा बिग number को आपको ऊपर रखना है और स्मॉल number को नीचे, इस तरह से माइनस का साइन। अब 3 में से 8 माइनस हो सकते हैं क्योंकि यहीं से ही स्टार्ट करना है हमें। 3 में से 8 हो सकते हैं, नहीं हो सकते, तो ये इससे एक 1 बोरो कर लेगा, तो यहाँ पर बन जाएंगे 13 और यहाँ पर रह जाएंगे 4। तो 13 minus 8 is equal to कितना होता है, 5 होता है। 4 माइनस 1 क्या होता है, 3 होता है, एंड 4 माइनस 1 क्या होता है, 3 होता है। Answer will be the 335। अब now second question, 7634 minus 5654 minus करो, यहाँ से करेंगे 4 माइनस 4 0, 3 माइनस 5 हो सकता है, नहीं हो सकता क्योंकि ऊपर छोटा number है, तो ये इससे 1 बोरो करेगा, 1 बोरो करेगा तो यहाँ 13 और यहाँ रह जाएंगे 5। 13 माइनस 5 कितना होता है, अभी हमने किया 8, एंड 5 माइनस 6 यहाँ पे नहीं हो सकता, फिर ये इससे एक बोरो करेगा तो यहाँ 15 और यहाँ रह जाएंगे 6, 15 minus 6 9 and 6 minus 5 is equal to 1। Answer will be the 1980। Question number 2, Question number two is by how much four thousand forty five thousand eight hundred seventy two less than fifty thousand, यानी forty five hundred, forty five thousand eight hundred seventy two कितना कम है फिफ्टी थाउजेंड से। तो जब हमें ये हो ना कितना कम है, कितना लेस करना है, कितना लेस देन है वो, तो हम हमेशा माइनस करेंगे। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टू number का आंसर। पहले आपने लिखना है फिफ्टी थाउजेंड, फिर उसके नीचे लिखना है forty five thousand eight hundred and seventy two, minus का साइन। अब जीरो में से टू नहीं जा सकते तो ये अगले वाले से एक बोरो करेगा, इसके पास भी कुछ नहीं है, अगले वाले से करेगा, इसके पास भी कुछ नहीं है, अगले वाले से करेगा, इसके पास भी कुछ नहीं है, ये लेगा इससे, तो यहाँ तो रह जाएंगे फोर और यहाँ हो जाएंगे टेन। अब ये टेन इसको दे देगा तो यहाँ रह जाएंगे नाइन और यहाँ हो जाएंगे टेन। फिर ये एक इसको देगा तो यहाँ रह जाएंगे नाइन और ये हो जाएंगे टेन। ये भी एक इसको दे देगा तो ये तो हो जाएंगे टेन और यहाँ हो जाएंगे नाइन। ओके, ऐसे करते हैं। तो ten minus two eight, nine minus seven two, nine minus eight one and nine minus five four, और आगे हमें लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि फोर माइनस फोर जीरो होता है, वो नहीं लिखते हम। तो answer will be the four thousand one hundred twenty eight. Check जरूर करके देखना, आंसर गलत तो नहीं है। Then question number three, the difference between two numbers is equal to seven hundred. If the larger number is three thousand three hundred forty, find the smaller number. आपको देखिए हमें ये दे रखा है और ये दे रखा है, लेकिन हमें बीच का number नहीं दे रखा, ठीक है। तो हमें क्या करना होता है फिर, आपने ऐसे लिखना, ये तो हो गया कौन सा, लार्जर number, और आंसर उनका डिफरेंस कितना है, डिफरेंस है सेवन हंड्रेड। मैंने गलत लिख दिया शायद, यहाँ पे फोर आएगा, ठीक है। जीरो माइनस माइनस करना है, zero minus zero zero, four minus zero four, three minus seven नहीं हो सकता तो ये एक बोरो करेगा। Thirteen minus seven is equal to six, और यहाँ पर बच गया क्योंकि इसने एक दे दिया था तो यहाँ बच गया two. Answer will be the two thousand six hundred and forty, यानी वो इतने जो ये अब स्मॉलर number हमारा ये आ गया, ठीक है, स्मॉलर number. इस तरह से हमें इसको आंसर को करना है। So now that's all for this worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको थोड़ा-थोड़ा समझ में आने लग गया है तो इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी से जल्दी से फिफ्टी के तक पहुंचा दीजिए, यानी कि फिफ्टी थाउजेंड। और याद रखिएगा, whenever you will go outside please wear your mask, wash your hand with soap and water regularly, और जब भी आपकी टर्न आए इसकी वैक्सीनेशन अवश्य कराएं क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ थैंक यू वेरी मच।